राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना 2021 को उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा शुरू किया गया है। इस योजना को राज्य के सभी निम्न वर्ग के परिवारों के हितों का ध्यान रखते हुए शुरू किया गया है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको विस्तार से बताएंगे कि कैसे आप भी इस सरकारी योजना का लाभ उठा सकते हैं। राज्य के सभी गरीब परिवारों को वित्तीय सहायता देने हेतु राज्य सरकार द्वारा इस कल्याणकारी सरकारी योजना को शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इस योजना के अंतर्गत यदि किसी गरीब परिवार के मुखिया की मृत्यु हो जाती है तो इस संकट के समय में राज्य सरकार उस परिवार की आर्थिक सहायता करेगी, जिसके लिए राज्य के समाज कल्याण विभाग द्वारा परिवार को तीस हजार रूपये की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। राज्य के समाज कल्याण विभाग द्वारा इस पारिवारिक लाभ योजना को सुचारू रूप से राज्य में लागू करने का कार्य किया जाएगा। इस विभाग की जिम्मेदारी होगी कि इस सरकारी योजना का लाभ राज्य के हर जरूरतमंद परिवार को दिया जा सके। आवेदन करने हेतु आपके पास ये पात्रता जरूरी है। नंबर एक, आवेदनकर्ता का मूल रूप से उत्तर प्रदेश का निवासी होना अनिवार्य है। नंबर दो, केवल वो परिवार ही इस योजना के लिए आवेदन कर सकता है जिसके परिवार के मुखिया की मृत्यु होने के बाद परिवार में कोई अन्य कमाने वाला व्यक्ति नहीं होता है। नंबर तीन, जिस परिवार के मुखिया की मृत्यु हुई है उनकी आयु आठ से साठ वर्ष के बीच होनी चाहिए। नंबर चार, शहरी क्षेत्रों के परिवार की वार्षिक आय छप्पन हजार तथा ग्रामीण क्षेत्रों में निवास कर रहे आवेदक परिवार की वार्षिक आय छियालीस हजार रुपये से अधिक नहीं चाहिए। आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन है। आवेदन करते समय आपके पास जो जरूरी दस्तावेज है वो इस प्रकार है। एक, आधार कार्ड। दो, पहचान पत्र। तीन, मूल निवास प्रमाण पत्र। चार, मुखिया का मृत्यु प्रमाण पत्र। पाँच, परिवार का वार्षिक आय प्रमाण पत्र। छह, बैंक पासबुक। सात, मोबाइल नंबर। आठ, मुखिया का आयु संबंधित प्रमाण पत्र। नौ, आवेदक का फोटो। पारिवारिक लाभ फॉर्म भरने के लिए आपको सबसे पहले N F B S dot U P S D C dot gov dot I N की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। आइए अब हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। यहाँ पर हम ब्राउजर में टाइप करेंगे N F B S dot U P S D C dot G O V dot in और इंटर कर देंगे। अब हमारे सामने समाज कल्याण विभाग की आधिकारिक वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर पहला ऑप्शन है शासनादेश। इसमें हम प्रशासन के द्वारा दिए गए आदेश के बारे में जान सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आवेदन पत्र भरने हेतु महत्वपूर्ण दिशा निर्देश। यहाँ से आप आवेदन भरने के संबंध में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
तीसरा ऑप्शन है नया पंजीकरण। यहाँ से आप अपना नया आवेदन कर सकते हैं।
चौथा ऑप्शन है आवेदन पत्र की स्थिति। यहाँ से आप आवेदन पत्र भरने के पश्चात आवेदन की स्थिति को जान सकते हैं। पांचवा ऑप्शन जिला समाज कल्याण अधिकारी के लॉगिन के लिए है। छठा ऑप्शन है जनपद वार लाभार्थियों का विवरण। यहाँ से आप अनुदान के लिए चुने गए लाभार्थियों के नाम देख सकते हैं। सातवां ऑप्शन है संपर्क सूत्र। यहाँ से समाज कल्याण विभाग के संपर्क सूत्रों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं नया पंजीकरण कैसे करें। यहाँ नया पंजीकरण ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हमारे सामने नया पंजीकरण फॉर्म खुलकर आ जाएगा। पहला ऑप्शन है जनपद का। यहाँ से आप अपना गृह जनपद चुनेंगे। दूसरा ऑप्शन है निवासी। यहाँ आप शहरी है तो शहरी और ग्रामीण है तो ग्रामीण सेलेक्ट कर लेंगे। अगला ऑप्शन है चूज फाइल। यहाँ से आप अपनी यानी आवेदक की पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करेंगे। याद रहे फोटो JPEG format में और 20 केबी से अधिक नहीं होनी चाहिए। यहाँ से आवेदन को तीन भागों में बांटा गया है। इसमें पहला भाग है आवेदक का विवरण। एक, नाम। यहाँ पर आवेदक का नाम भरेंगे। दो, लिंग। स्त्री पुरुष या ट्रांसजेंडर में से एक को सेलेक्ट करेंगे।
तीन, आवेदक के पिता अथवा पति का नाम भरेंगे। चार, आवेदक की श्रेणी जनरल माइनॉरिटी OBC SC या एसटी में से एक को सेलेक्ट करेंगे। पाँच, पहचान पत्र का प्रकार, जैसे ration card, voter ID card या बैंक पासबुक में से एक को चुनेंगे।
छह, पहचान पत्र की क्रम संख्या। पांचवें ऑप्शन में चुने गए पहचान पत्र के क्रमांक को यहाँ भरेंगे।
सात, पहचान पत्र की फोटो कॉपी को अपलोड करें। यहाँ से पहचान पत्र की स्कैन कॉपी को अपलोड करें, जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में और 20 केबी से अधिक न हो।
आठ, वार्षिक आय। आवेदक की वार्षिक आय आय प्रमाण पत्र के अनुसार भरें। नौ, आय प्रमाण पत्र संख्या। यहाँ पर तहसील द्वारा जारी आय प्रमाण पत्र की संख्या भरें। दस, आय प्रमाण पत्र आवेदन संख्या। यहाँ पर आय प्रमाण पत्र की आवेदन संख्या भरनी है, आपके पास उपलब्ध है तो। ग्यारह, दूरभाष नंबर। यहाँ लैंडलाइन का नंबर भरें यदि आपके पास है तो। बारह, मोबाइल नंबर। यहाँ आवेदक का मोबाइल नंबर भरना है। अब यहाँ पर बैंक खाते का विवरण भरना है। एक, बैंक का नाम। आपका जिस बैंक में खाता है उसका नाम भरें। दो, बैंक शाखा का नाम भरें। तीन, अपनी बैंक शाखा का आईएफएस कोड भरें। चार, अपना बचत खाता संख्या भरें। पाँच, स्कैन की हुई बैंक पासबुक को यहाँ से अपलोड करें। पासबुक पीडीएफ फॉर्मेट में और 20 केबी से अधिक नहीं होनी चाहिए। तीसरे भाग में मृतक का विवरण भरना होगा। एक, यहाँ पर मृतक का नाम भरें। दो, यहाँ पर मृतक के पिता अथवा पति का नाम भरें। तीन, यहाँ पर ब्लॉक द्वारा जारी मृत्यु प्रमाण पत्र संख्या भरें। चार, यहाँ पर मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होने की तिथि भरें। पाँच, यहाँ पर मृत्यु प्रमाण पत्र के अनुसार मृतक के मृत्यु की तिथि भरें।
छह, यहाँ से मृतक के मृत्यु का कारण चुनना है। सात, यहाँ पर मृत्यु के दिन मृतक की उम्र क्या थी भरना है। आठ, यहाँ मृतक जो व्यवसाय करता था उसे सेलेक्ट करना है। नौ, यहाँ मृतक का आवेदक से संबंध को सेलेक्ट करना है। दस, यहाँ से मृत्यु प्रमाण पत्र की स्कैन कॉपी अपलोड करें जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में और 20 के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए। ग्यारह, सिग्नेचर की स्कैन कॉपी अपलोड करें जो कि जेपीईजी फॉर्मेट में और 20 के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए। बारह, आय प्रमाण पत्र की स्कैन कॉपी अपलोड करें जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में और 20 के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए। तेरह, मृतक की उम्र से संबंधित प्रमाण पत्र अपलोड करें जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में और 20 के बी से अधिक नहीं होना चाहिए। आवेदन पत्र को पूरा करने के उपरांत भरी गई प्रविष्टियों को सावधानीपूर्वक पुनः जांच लें। इसके बाद कैप्चा कोड डालकर नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। इसके बाद आगे की प्रक्रिया के पश्चात फाइनल प्रिंट निकाल लें। रजिस्ट्रेशन पूर्ण होने के बाद अगले तीन कार्य दिवसों के अंदर फाइनल प्रिंट तथा समस्त संलग्नकों की सत्यापित छायाप्रति के साथ समाज कल्याण अधिकारी कार्यालय में अनिवार्य रूप से जमा कर उसकी रसीद प्राप्त कर लें। अगर आप रजिस्ट्रेशन के पश्चात अपने आवेदन पत्र की स्थिति जानना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर सबसे पहले अपना जनपद सेलेक्ट करें, फिर अकाउंट नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर ऑप्शन को सेलेक्ट करें। आगे अकाउंट नंबर अथवा रजिस्ट्रेशन नंबर भरें और सर्च बटन पर क्लिक करें।